आज मैं आप लोगों को परमाणु बम के बारे में कुछ बताना चाहता हूँ। आपके मन में बहुत सारा कन्फ्यूजन रहता है कि आखिर परमाणु बम क्या होता है और ये कैसे फटता है। और आप ये भली भांति जानते होंगे दोस्तों कि अमेरिका जो है ना, सो जापान पे परमाणु बम क्या किए थे तो गिरा दिए थे। और जापान में अभी देखोगे तो जापान का सिचुएशन बहुत ही ज़्यादा क्या है, ख़राब है। वहाँ पे अभी भी जो है सो बच्चे सब अभी कुछ ऐसे पैदा होता है, सौ परसेंट में से एट्टी परसेंट कुछ ऐसे बच्चे पैदा होते हैं जो विकलांग ही आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि परमाणु बम है ही इतना खतरनाक। अब आपके मन में एक ऐसा प्रश्न उठता होगा कि आखिर ये बम जो फटता होगा तो जहाँ पे फटता होगा ना वो पूरे देश को ही क्या कर देता होगा, उड़ा देता होगा। लेकिन ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों। देखिए बम, ये परमाणु बम है ना, परमाणु बम एक तरफ से पॉल्यूशन है। तो आज मैं आपको बताता हूँ कि आखिर ये परमाणु बम क्या होता है। देखिए दोस्तों, ये इतना बड़ा पॉल्यूशन होता है। आपको ये भी मैं एक वीडियो लेक्चर में बताया था कि देखिए जब परमाणु बम का परीक्षण किया था एपीजे अब्दुल कलाम आज़ाद, तो उस समय में कितना ज़्यादा जो है सो मतलब धुआं धुआं हो गया था। मैं एक वीडियो लेक्चर में मैं आप लोगों को बताया होगा। तो देखिए ये इतना बड़ा पॉल्यूशन होता है। और समझ लीजिए अभी जो फिलहाल कोरोना आप देख रहे हो, कोरोना है ना, तो कोरोना नहीं एक दूसरे के संपर्क में आने से क्या होता है, फैलता है। मतलब समझ लीजिए ये इतना छोटा है, इतना छोटा है जो एक दूसरे के आने के संपर्क में ये तुरंत क्या हो जाता है, फैल जाता है। तो ये फिक्स है कि बम अगर आप जहाँ पे गिराओगे ना तो वहाँ पे धमाका होगा, जहाँ पे गिरेगा वहाँ पे धमाका होगा। ये मत आप समझिएगा, जैसे आप अगर भारत में रहते हो, आप मुंबई में अगर परमाणु बम गिराया जाए तो क्या आपको क्या लगता है कि मुंबई पूरे फट जाएगा? ऐसे नहीं होता है दोस्तों। देखिए अगर वहाँ पे, अगर जहाँ पे परमाणु बम गिरेगा ना तो आवाज़ फिक्स है कि आवाज़ होगा, आवाज़ बहुत ज़्यादा होता है, वहाँ पे धुआं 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 जैसे हो जाएगा और इतना ज़्यादा पॉल्यूशन हो जाएगा जो समझ लो कि वहाँ के जो भी व्यक्ति होगा ना तो दो तीन चार दिन के बाद वो बीमारी के मतलब उसका किडनी उडनी जो भी होगा ना आपको टोटल जो है सो पकड़ लेता है। कोरोना से भी बहुत ज़्यादा ख़राब होता है। कोरोना तो कुछ नहीं है, अगर ये बम अगर कहीं पे अगर आप गिरा दोगे, किसी देश में गिरा दोगे तो वहाँ पे समझ लो कि उस देश का आदमी दो तीन चार दिन के बाद जो है सो उस वायु में क्या करेंगे, सांस तो लेंगे, अपने लोग वायु में सांस लेंगे, और जब भी अगर आप सांस लोगे ना तो वो मरना क्या हो जाएगा, प्रारंभ हो जाएगा। इसीलिए जापान में इसका असर अभी तक है, अभी तक देखने को मिलता है। ये ऐसा खतरनाक बम है। तो ये मत समझिएगा कि बम ऐसा है जो मतलब जहाँ पे फूटता है तो तुरंत सबको उड़ा देता है। ये एक पॉल्यूशन है। मतलब समझ लीजिए कि परमाणु बम अगर जहाँ पे फूट जाए ना दोस्तों, अगर जिस शहर में फूट जाए ना तो वहाँ का मतलब बर्बाद हो जाएगा, वहाँ का जितने व्यक्ति हैं ना मरना क्या हो जाएगा, शुरू हो जाएगा। तो उस सिचुएशन में क्या करना चाहिए, जब भी अगर परमाणु बम अगर फूट जाए तो उस सिचुएशन में समझ लीजिए अपने घर से नहीं निकलना चाहिए, मतलब पूरे मुँह कान पूरे ढक के रहना चाहिए, क्योंकि अब थोड़ा भी उस पॉल्यूशन में अगर सांस लोगे ना तो समझ लीजिए उसका मृत्यु क्या है, आपका तय है। आप तुरंत क्या हो जाओगे, मर जाओगे, दो चार दिन में आप मर जाओगे। मतलब इसका असर इस प्रकार होता है। तो बहुत सारे दोस्त के मन में ये सवाल रहता है कि परमा-, परमाणु बम जो फूटता है ना तो पूरे इतना बड़ा धमाका होता है जो एक ही बार में सब कुछ उड़ा देता है। तो ऐसी कोई बात नहीं है, ये एक पॉल्यूशन है। I hope आप लोग समझ गए होंगे कि परमाणु बम क्या होता है और ये किस प्रकार जो है सो आदमी को क्या पहुंचाता है, क्षति पहुंचाता है। अभी फ़िलहाल अगर रूस अगर यूक्रेन पे अगर जो मान के चलिए अगर परमाणु बम गिरा देता है तो यूक्रेन का क्या हो जाएगा, यूक्रेन में तबाही मच जाएगा। तो ऐसे सोच समझ के किया जाता है, ये बम मतलब तुरंत नहीं गिरा दिया जाता है, क्योंकि रूस भी जानता है और देश, सभी देशवासी जानते हैं कि आखिर परमाणु बम का क्या होता है। अगर ये अगर यूक्रेन पर गिरा दिया जाए तो समझ लीजिए यूक्रेन का तहस नहस हो जाएगा, यूक्रेन पूरे बर्बाद हो जाएगा। वहाँ का जो भी व्यक्ति है, जो आदमी गलती नहीं किया है, मतलब छोटे छोटे व्यक्ति को भी इसका सज़ा जो है सो भोगना पड़ता है। तो ये बहुत ही बड़ा गलत होता है। तो ये गिराया जाता है, बहुत सोच समझ के गिराया जाता है। आप जैसे पहले ज़माना में देखे होंगे जब जो लड़ाई जब होता था तो मतलब कब ब्रह्मास्त्र जल्दी नहीं चलाता था, ब्रह्मास्त्र जल्दी नहीं चलाता था। क्यों? क्योंकि ब्रह्मास्त्र अगर चला देता तो पूरे सृष्टि का क्या हो जाता, नाश हो जाता। तो इसीलिए ब्रह्मास्त्र नहीं चलाते थे, सोच समझ के उस अस्त्र का प्रयोग किया जाता है। तो ये परमाणु बम तो अभी फिलहाल सभी देश के पास हो गया है। तो ये कब चलाता है कोई देश, जब उसको बहुत ज़्यादा उस तंग आ जाता है ना, इसके बाद ये बम सब चलाया जाता है। तो I hope मैं आप लोगों को ये बताया कि आखिर परमाणु बम होता कैसे है और ये गिराने से कितना ज़्यादा नुकसान होता है। तो I hope आप लोग समझ गए होंगे और ये छोटा सा जानकारी आप लोग को अच्छा लगा होगा। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।